Hi guys, welcome to our YouTube channel 24 hours up to date. आज हम बात करने वाले हैं TVS Share के बारे में। TVS Share के स्टॉप लॉसेस क्या रखनी चाहिए, इसके टारगेट प्राइजेस क्या है और इसके ऊपर की पूरी एनालिसिस हम आज जानेंगे। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को हिट करना ना भूलें ताकि ऐसी नॉलेजेबल वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर ज़रूर लाइक कर देना। तो चलिए देखते हैं। जहाँ तक कि TVS Motor Corp की को लिमिटेड की बात की जाए तो ये इंडस्ट्री ऑटो टू और थ्री व्हीलर्स पर काम करती है। इसका मार्केट कैप देखा जाए तो ये एक लार्ज कैप स्टॉक देखा जाता है। जहाँ तक कि इसके पीई की बात की जाए तो 81.95 का इसका पीई है और क्वार्टरली result इसके सितंबर 2020 के हिसाब से नेट सेल्स और नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो इसमें अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिलती है। जहाँ तक कि इसके नेट सेल्स की बात की जाए तो 5254.36 करोड़ रुपीस का इसका नेट सेल्स है और 179.93 करोड़ रुपीस का इसका नेट प्रॉफिट हमें देखने को मिलता है। कंपनी एसेंशियल्स की बात की जाए तो नंबर ऑफ शेयर्स इस स्टॉक में है 47.51 करोड़ के। इसके पीबी की बात की जाए तो 6.99 इसका पीबी देखने को मिलता है। जहाँ तक कि इसके डेप्ट की बात की जाए तो 2021.91 करोड़ रुपीस का इस पर डेप्ट भी हमें देखने को मिलता है। जहाँ तक इसके आरओई और आरओसी की बात की जाए तो ये भी हम खास अच्छे ही देखने को मिल रहे हैं। 17.01% का इसका आरओई है और 16.49% का इसका आरओसी है। जहाँ तक कि सेल्स ग्रोथ की बात की जाए तो माइनस टेन परसेंट से लगभग माइनस टेन परसेंट से सेल ग्रोथ नीचे आते हुए हमें इस स्टॉक में देखने को मिलती है। प्रमोटर की होल्डिंग की बात की जाए तो 57.4% की प्रमोटर की होल्डिंग है और प्रॉफिट ग्रोथ 3.61% का हमें देखने को मिल रहा है। जहाँ तक कि आज के प्राइस की समरी की बात की जाए तो ये स्टॉक आज अपना हाई टच किया 555 का और आज का इसका लो रहा 536.05 का और अब ये फिलहाल ट्रेड करा है 550.30 पर। इसमें लगभग 2% की या वन एंड हाफ परसेंट की हमें तेज़ी भी देखने को मिली। जहाँ तक कि इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात की जाए तो नेट सेल्स में भी अच्छा खासा ग्रीन जोन में हमें चेंज होते हुए देखने को मिल रहा है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी हमें अच्छा खासा ग्रीन जोन में ही प्रॉफिट होते हुए देखने को मिल रहा है। ये ग्रीन जो लाइंस होती है या ग्रीन नंबर देखने को मिलते हैं ये कंपनी के अच्छे और पॉजिटिव पॉइंट शो करते हुए देखने को मिलते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर इंटरेस्ट देख सकते हैं कि रेड जोन में देखने को मिल रहा है, रेड कलर में देखने को मिल रहा है twelve point twenty sorry twelve point twelve percent का। तो ग्रीन और रेड से आप आसानी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कंपनी या ये स्टॉक कैसा है। जहाँ तक कि इसके कंपैरिजन की बात की जाए तो मार्केट का प्राइस के साथ ये स्टॉक हमें चौथे नंबर पर देखने को मिलता है with market cap price 26,144।
104.04 करोड़ रुपीस। जहाँ तक कि इसके पीई की बात की जाए तो 103.70 का इसका ज़बरदस्त पीई देखने को मिलता है अदर शेयर्स के मुकाबले। जहाँ तक कि इसके आर ओ और आर ओ सी की बात है, पिछले हम पीछे ही हमने बात कर ली थी कि इसका आर ओ और आर ओ सी अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। इसके कैश फ्लो की बात की जाए तो इसका cash flow, net cash flow हमें मार्च टू मार्च 2020 को 375.28 रहा और मार्च 2019 को 176.64 रहा। तो मार्च 2019 के मुकाबले हमें नेट कैश फ्लो में अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली, ये आप आसानी से यहाँ पर देख सकते हैं। इसके प्रॉफिट एंड लॉस की बात की जाए तो नेट सेल्स देखा जाए तो मार्च 2020 का 16,423.3 करोड़ रुपीस की इसमें नेट सेल्स दिखी और मार्च 2019 में 18,209.92 की से, नेट सेल्स देखने को मिली। लेकिन नेट सेल्स में यहाँ हमें गिरावट देखने को मिल रही है, ये बात आप ज़रूर गौर करना। जहाँ तक कि इसकी टेक्निकल रेटिंग की बात की जाए तो डेली बेसिस पे हो, वीकली बेसिस पे हो या मंथली बेसिस पे हो, मूविंग एवरेजेस बुलिश रेंज में है, टेक्निकल इंडिकेटर्स बुलिश रेंज में है, मूविंग एवरेजेस क्रॉसओवर भी बुलिश रेंज में देखने को मिलता है। पिवोट लेवल के हिसाब से देखा जाए तो ये स्टॉक 536.72 तक जाने की आशंका जताई जा रही है। जहाँ तक इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग की बात की जाए तो इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग के हिसाब से म्यूचुअल फंड ने अपनी थोड़ी सी होल्डिंग इसमें कम कर दी है, लेकिन फॉरेन इन्वेस्टर ने 4.79% के साथ इसमें अपनी होल्डिंग बढ़ाई हुई देखने को मिल रही है। जहाँ तक कि वन ईयर रिटर्न की बात की जाए तो वन ईयर का रिटर्न 18.17 का देखने को मिलता है, वन मंथ का 14.47% का, फाइव ईयर्स का लगभग 90% का रिटर्न और टेन ईयर्स का 858.78% का रिटर्न हमें देखने को मिलता है। तो ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए भी ज़बरदस्त माना जाता है। जहाँ तक कि इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात की जाए तो प्रमोटर के पास 57.4% की होल्डिंग देखने को मिलती है और फॉरेन इन्वेस्टर के पास 11.15% की होल्डिंग और पब्लिक के पास देखा जाए तो 9.99% की होल्डिंग देखने को मिलती है। इसमें भी ज़्यादा से ज़्यादा स्टेक प्रमोटर के पास हमें देखने को मिलता है। जब जब प्रमोटर के पास ज़्यादा स्टेक रहेगा तब तब प्रमोटर ऐसा कोई भी डिसीजन नहीं लेंगे कि ये स्टॉक हमें लॉस में जाता हुआ दिखे। वो हमेशा यही सोचेंगे कि इस स्टॉक को हम ग्रोथ कैसा करेंगे। जहाँ तक कि इसके कम्युनिटी सेंटिमेंट्स की बात की जाए तो 71% बाई की कॉल है, 29% सेल की। तो आप आसानी से देख सकते हैं कि इसमें आपको क्या करना है, बाय करना है या सोल्ड करना है या होल्ड करना है। जहाँ तक इसके टारगेट प्राइस की बात की जाए तो 595 का इसका टारगेट प्राइस रहेगा और इसका स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 537 का। सो आई होप आप सारी इन्फॉर्मेशन से जान चुके होंगे कि आपको इस स्टॉक में क्या करना है। So thanks for watching.